हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि चाय पीने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और क्या-क्या नुकसान होते हैं। इसके साथ-साथ वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या आपको ब्लैक टी लेनी चाहिए, यानी क्या आपको बिना दूध वाली चाय बना के पीनी चाहिए या फिर आपको दूध वाली चाय जो कि आमतौर पे हम इंडिया में इस्तेमाल करते हैं वो पीनी चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, चाय के बारे में बहुत सारी इलॉजिकल बातें अक्सर सुनने को मिलती हैं। इनफैक्ट बहुत सारी वीडियोस भी मैंने देखी हैं चाय से रिलेटेड यूट्यूब पर, जिसमें बहुत बड़े-बड़े लोग ये बोलते हैं कि चाय जो है वो इंडियंस के लिए बनी ही नहीं है। चाय अंग्रेज़ अपने साथ लेके आए थे और क्योंकि वहाँ पे मौसम ठंडा होता है तो इसलिए वहाँ पे वो पीते थे। जब वो इंडिया आए तो वो साथ में पौधा लेके आए और यहाँ पर उन्होंने इसका प्लांटेशन किया। 1750 से पहले इंडिया में कोई चाय नहीं पीता था, तो हम इंडियंस को चाय पीने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। दोस्तों, जस्ट बिकॉज कोई चीज़ अंग्रेज़ अपने साथ लेके आए तो वो बुरी नहीं बन जाती है, पहली बात तो ये है। क्योंकि सिविलाइजेशंस जब ग्रो करती हैं, जब इवॉल्व करती हैं, तो उसकी वजह से हम नई नई चीज़ें सीखते हैं, नए नए लोगों से मिलते हैं और उनसे बहुत सारी अच्छी चीज़ें हम अडॉप्ट करते हैं। हमसे वो लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अडॉप्ट करते हैं। इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर कोई चीज़ अच्छी है और कोई अगर इस्तेमाल कर रहा है, उसको आप भी इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो वो बुरी नहीं बन जाती है। और एक दूसरे से सीखने के इसी प्रोसेस को इवोल्यूशन कहते हैं और इसी तरह से सिविलाइजेशंस चलती हैं। और दूसरी बहुत ही इलॉजिकल बात ये कही जाती है, क्योंकि अंग्रेज़ों के यहाँ का जो मौसम है वो बहुत ठंडा होता है, तो अपने आप को गर्म रखने के लिए वो लोग चाय पीते थे। इंडिया में चूँकि मौसम गर्म है तो हम लोगों को इसको नहीं पीना चाहिए, ये हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती है। नो डाउट दोस्तों, कोई भी चीज़ अगर आप एक्सेसिव इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, चाहे वो कितनी भी अच्छी हो, वो आपको नुकसान ज़रूर देगी। इसी तरह से चाय भी होती है, अगर आप चाय को ज़्यादा पियेंगे तो चाहे मौसम ठंडा हो या गर्म हो, आपको इसके नुकसान देखने को ज़रूर मिलेंगे। लेकिन जस्ट बिकॉज कुछ ऐसे लोगों ने इसको इंट्रोड्यूस किया जो कि ठंडी जगह पे रहते थे, तो उसकी वजह से ये ऐसा नहीं है कि हम लोग इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, सिर्फ ये तर्क कह के किसी चीज़ को खाना बंद कर देना या पीना बंद कर देना कि वो गर्म होती है, गलत बात है। अगर आप किसी भी चीज़ को moderation में इस्तेमाल करते हैं और वो आपके लिए फ़ायदेमंद है तो वो आपको फ़ायदा ही देगी। लेकिन अगर कोई चीज़ आपके लिए कितनी भी फ़ायदेमंद हो, उसको आप ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो वो आपको नुकसान भी दे सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं चाय से मिलने वाले फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, चाय के अंदर एक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जिसको बोलते हैं पॉलीफिनोल, और ये पॉलीफिनोल ग्रुप के जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं और बहुत सारी अलग-अलग तरह की बीमारियों से हमें सेफ रखते हैं। पॉलीफिनोल्स अगर आपकी बॉडी के अंदर होते हैं तो उसकी वजह से आपके अंदर इन्फ्लामेशन कम हो जाता है, आपके अंदर डायबिटीज़ होने का ख़तरा कम हो जाता है और आपका मोटापा भी इसकी वजह से कम होता है। पॉलीफिनोल्स की ही तरह एक और एंटीऑक्सीडेंट ग्रुप होता है फ्लेवोनॉइड, और फ्लेवोनॉइड आपकी स्पेसिफिकली हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करने का काम करते हैं।
ब्लैक टी के अलावा फ्लेवोनॉइड्स पाए जाते हैं वेजिटेबल्स के अंदर, फ्रूट्स के अंदर, रेड वाइन के अंदर और डार्क चॉकलेट के अंदर। और ये सभी चीज़ें आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया होती हैं, ये आप सभी लोग जानते हैं। अगर आप रेगुलरली ब्लैक टी का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से आपके अंदर हार्ट अटैक होने का ख़तरा, स्ट्रोक होने का ख़तरा और डायबिटीज़ पैदा होने का ख़तरा कम होता है। इसके साथ साथ ब्लैक टी इस्तेमाल करने से आपका कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है और आपका ट्राइग्लिसराइड लेवल भी कम होता है। अक्सर ये माना जाता है कि जो लोग ब्लैक टी को इस्तेमाल करते हैं उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, तो हाई बीपी वालों को इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जबकि रिसर्च दोस्तों कुछ और ही बताती है। रिसर्च बताती है कि जो लोग रेगुलरली ब्लैक टी का इस्तेमाल करते हैं उनका ब्लड प्रेशर कम होता है। हाँ, वक्ती तौर पे आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा बहुत बढ़ सकता है, लेकिन रेगुलर इस्तेमाल करने से ब्लैक टी को आपका सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी, यानी ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों ही ब्लड प्रेशर कम होते हैं। तो इसीलिए ये एक अवधारणा है, एक गलत फैक्ट है जो कि आपको बताया जाता है। ब्लैक टी पीने से आपकी ओवरऑल हार्ट हेल्थ इंप्रूव होती है, आपका ट्राइग्लिसराइड भी कम होता है, कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है और आपका बीपी भी कम होता है। दोस्तों, चाय हमारी इम्यूनिटी को भी एनहांस करती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी बीमारियों से लड़ने की हमारी ताकत को भी स्ट्रॉन्ग बनाती है। हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारा गट फ्लोरा। गट फ्लोरा का मतलब है कि हमारे पेट की आंतों के अंदर जो गुड बैक्टीरिया होते हैं ये हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अगर इनकी कमी हमारी बॉडी के अंदर हमारी आंतों में हो जाती है तो उसकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम भी कमज़ोर होने लगता है। जब आप चाय पीते हैं तो उसकी वजह से आपका जो गट फ्लोरा है, जो आपके गुड बैक्टीरिया हैं वो बढ़ने लगते हैं और जो बैड बैक्टीरिया होते हैं यानी नुकसान वाले जो बैक्टीरिया होते हैं वो कम होने लगते हैं और इसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनता है और आपकी रोग से लड़ने की जो ताकत है वो भी बढ़ जाती है। चाय हाई ब्लड शुगर को कम करने में भी मददगार होती है, क्योंकि जब आप चाय पीते हैं तो उसकी वजह से आपके खाने के अंदर मौजूद शुगर्स का एब्जॉर्प्शन स्लो डाउन हो जाता है और चाय हमारे पैनक्रियाज को स्टिमुलेट करके वहाँ पर इंसुलिन के प्रोडक्शन को भी बढ़ा देती है। इसके साथ साथ चाय के अंदर कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो बॉडी के अंदर इंसुलिन के रेजिस्टेंस को कम कर देते हैं, इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देते हैं और इस वजह से आपके ब्लड के अंदर जो एक्सेस शुगर होती है वो सेल्स के अंदर ज़्यादा पहुंचती है और आपको ब्लड शुगर कम करने में मदद मिलती है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा पहलू होता है और एक बुरा पहलू होता है। एंड सेम अप्लाइज ऑन चाय। चाय को अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो इसके फ़ायदों के बजाय आपको कुछ नुकसान भी मिलने शुरू हो जाते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं चाय के ओवर कंजम्पशन से मिलने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। दोस्तों, चाय हमारे खाने के अंदर मौजूद आयरन के एब्जॉर्प्शन को कम कर देती है।
अगर आप खाना खाने के फ़ौरन बाद चाय लेने के आदी हैं तो आपको ये आदत फ़ौरन छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि खाना खाने के फ़ौरन बाद चाय लेने की वजह से आपके खाने में मौजूद आयरन एब्जॉर्ब ही नहीं हो पाता है और over the period of time आपके अंदर आयरन की डिफिशियंसी हो सकती है और आपके अंदर खून की कमी इसकी वजह से हो सकती है। चाय के अंदर कैफ़ीन भी होता है, जिसको अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी आपके अंदर देखने को मिलते हैं। चाय को जो लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनके अंदर अक्सर रेस्टलेसनेस की शिकायत यानी बेचैनी की शिकायत होती है और एंग्जाइटी भी ऐसे लोगों को हो सकती है। इसके साथ साथ आपकी नींद भी कम हो सकती है, क्योंकि कैफ़ीन आपके माइंड को अलर्ट करता है और नींद को कम करने का काम करता है। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके अंदर पाई जाती हैं तो आपको ज़रूर अपनी चाय की जो कंजम्पशन है उसको कम कर देना चाहिए और इसको कम करने से आपको धीरे-धीरे इस तरह की प्रॉब्लम्स में काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके अलावा चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपके अंदर इंसोम्निया यानी नींद की कमी भी हो सकती है, आपके अंदर एसिडिटी भी बढ़ सकती है यानी पेट के अंदर एसिड बढ़ सकता है और आपका डाइजेशन कमज़ोर हो सकता है और इसके साथ-साथ आपके अंदर इसकी डिपेंडेंस भी हो सकती है। डिपेंडेंस का मतलब है कि आप इसके आदी हो जाते हैं और आपको इसकी लत लग जाती है। अगर ये आपको नहीं मिलेगी तो कुछ लक्षण जैसे कि सर दर्द या बेचैनी वगैरह की शिकायत आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, अब सवाल आता है कि क्या आपको दूध वाली चाय लेनी चाहिए या बिना दूध की चाय लेनी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि दूध वाली चाय अच्छी होती है, वहीं कुछ लोग कहते हैं कि बिना दूध की चाय जो है वो ज़्यादा अच्छी होती है। इस बात को समझने के लिए हम सहारा लेंगे रिसर्च का और जानेंगे कि रिसर्च इसके बारे में क्या कहती है। दोस्तों, रिसर्च की अगर मैं बात करूं तो रिसर्च कहती है कि चाय के अंदर दूध डालने से उसके अंदर मौजूद जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो कम हो जाते हैं। लेकिन एक बात और जो रिसर्च कहती है वो ये कि अगर आप चाय को ज़्यादा देर तक पकाते हैं तो उसकी वजह से चाय के अंदर मौजूद जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो बढ़ जाते हैं, वो ज़्यादा इन्फ्यूज़ होते हैं पानी के अंदर। तो अगर आप दूध डालते ही हैं चाय के अंदर तो आपको क्या करना चाहिए, आपको चाय को ज़्यादा देर तक पकाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक पकाने की वजह से क्या होगा कि जो उसके अंदर मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो ज़्यादा रिलीज़ हो पाएंगे और दूध की वजह से जितने कम होते हैं उतने ही वो बढ़ भी जाएंगे, तो वो कहीं ना कहीं आपका बैलेंस हो जाएगा। तो ज़्यादा बेहतर तो ये है कि आपको बिना दूध की चाय लेनी चाहिए यानी ब्लैक टी लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप ब्लैक टी नहीं पसंद करते हैं, आप दूध ही डालना चाहते हैं, तो उस केस में आपको चाय को ज़्यादा देर तक पकाना चाहिए। एक और बहुत कॉमन सवाल जो अक्सर पूछा जाता है वो ये कि एक दिन में आप कितनी चाय ले सकते हैं। दोस्तों, एक दिन में 2 से 3 कप तक अगर आप चाय लेते हैं तो वो आपके लिए बिल्कुल नुकसानदेह नहीं होती है, इतना आप आराम से ले सकते हैं। बल्कि 2 से 3 कप चाय जो है वो अक्सर रिकमेंड भी करी जाती है, क्योंकि इससे आपको अच्छे खासे एंटीऑक्सीडेंट्स मिल जाते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए बढ़िया होते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीख सकें और अपनी सेहत का ज़्यादा बेहतर तरीके से ध्यान रख सकें। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.